वेलकम बच्चों ये वीडियो क्लास 10 के हिंदी मीडियम के इस्टुएंट के लिए है बच्चों इस वीडियों पढ़ेंगे आप लोग केमिस्ट्री और ये साइन्स का दसवा चेप्टर है पांचवा चेप्टर है बच्चों इसका नाम है तत्वों का वरगे करण ये चेप्टर स्टार्ट हो चुका है बच्चों आपका बच्चों स्टार्ट करने से पहले लाइक का बटन दबा कर अपनी अटेनस लगा दीजिए तो चलिए बच्चों जल्दी से अपनी अटेनस लगाईए लाइक का बटन दबा कर औ तो पिरतेक आठवां ततु पहले ततु के समान गुण रखता है। इसी नियम को नियुलेंड का अश्चक नियम कहा गया। और यह नियम संगीत के साथ सोरों पर आदारिता। जिस पिरकार संगीत का आठवां स्वर पहले स्वर के समान होता है। वैसे ही मैंलिफ ने भी करम में रखा जाए तो पिरतेक आठवां तत्व पिरतम तत्व के समान गुण रखता है। अब इस नियम के कुछ सीमाएं थी वह सीमा यह हैं। बच्चों अश्टक का सिध्धान कैल्सियम तक ही लागू होता था क्योंकि कैल्सियम के बाद पिरतेक आठवां तत्व के और 56 तत्व ही विद्मान है। तता भविश में कोई नया तत्व ग्याद नहीं होगा परन्तु बाद में नय तत्व पाए जाने से जिनके गुण धर्म अश्टक नियम के सद्धान से मेल नहीं खाते थे। ये भी दूसरा दोस मिल गया वच्चों उसमें। तीसरा क्या था न्यू लेंड ने एक समान तत्वों को एक ही इस्तान पर रखा परन्तु कुछ ऐसमान तत्वों को भी एक ही स्वर इस्तम में रख दिया जैसे कोबाल तता निकिल को एक जगा रख दिया तता उसी इस्तम में रखा गया है इसमें F, C, L, B, R है यद भी इन तीनों के गुण रखा गया है ये थी अश्तक नियम की सीमा है बच्चो आज पढ़ेंगे हम लोग मेंड लीफ का आवर्त नियम और उसकी आवर्त सानी के बारे में तो बच्चो आपने अटनेस लगा दिये नहीं लगा ये जल्दी से लगा दीजे लाइक बटन दबा कर ये बच्चो दिमि प्रेटोश कोर्टशी और लाइबरी एंड इंफर्मिशन सेंटर में रखा हुआ है दें बच्चो ये आपको एक तस्वीर दिखाई दे रही है तस्वीर में की बड़ी सी दिवार आई है ठीक इस में में लीफ की आवासाने लिखी हुई है और ये फोटो दिखाई दे रह यह पिटर्सबर्ग में पिटर्सबर्ग रूस में ठीक है यह रूस के साइंटिस्त थे तो इसलिए उनको सद्धांजरी देने के लिए वहाँ पर एक बड़ी सी दिवार बनवाई और उस दिवार पर मेंडलीफ की मुलावसानी अंकित करवा दी ऐसा क्यों किया गया बच्च पर मूल आधुनिक आवासानी बनी है यानि इनों नहीं मूल आवासानी को यह रूप दिया था और इनमें पावासानी बनाने में इनका महत्पुन योगदान रखा है तो बच्चो मेंडलीफ का मूल आवासनी है क्या यह पैच्छा में 12 पूछा गया है तो उत्तर है बच्चो इसका मेंडलीफ का मूल आवासनी है अनुसार तत्वों के बहुत ही तता रासा है निगुन उनके प्रमानों भारों के आवरती फलन होते हैं बस यही छोटा सा में मेंद लिव मूल आवर्तनियम मेंद लिव के मूल आवर्तनियम के अनुसार तत्वों के भौतिक तता रासाएनि गुन उनके पुरमाणों भारों के आवर्ति फलन होते हैं यह नूट करना है अगर नियू लेंड के अच्छे नूट करनी थी अब चलो आगे बच्चों यह मूल आवासार्णी इस मूल आवासार्णी में आप देख रहे होगे एक, दो, तीन, चार, पांच, चैस, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, अब बारह बारह क्या है? सेणिया है यानि जो 36 पंक्ति हैं वो सेणिया है, जो उर्द्वादर हैं इस तरह, कितनी है बच्चों ये? आठ, जो आठ उर्द्वादर इस्तंब हैं ये क्या है बच्चों? समू, यानि मैनलेफ ने अपनी मूल आवासार्णी को दो भाव में बाटा किस में? समू में और स्रेन में, यानि समू में और आवर्द में, जो उर्द्वादर पंक्तियाँ हैं इन्हें तो समू कहा गया, और जो 36 पंक्तियाँ है, इन्हें आवर्द कहा गया सबज़ गहोगे मैनलेफ के समय में 56 तटु ज्याद थे और मैनलेफ की मूल आवासार्णी में 8 समू और 12 पंक्तियाँ थी चलिया आगे आवर थे अब पढ़ेंगे हम लोग मैंड लीफ की वर्गों के सामवने लक्षन वर्ग किन्या का गया बच्चो उर्दवाद समू को इनके लक्षन परते हैं मैंड लीफ की आधुनिक आवसानी में नो उर्दवादर इस्तम है जिनने वर्ग या समू कहा गया यह कहां से कहां तक है एक से साथ तक पिरते वर्ग को दो उपवर्गों में वाइद किया गया है जिनने एवैक कि बी उपवर्ग कहते हैं देखो जब देखें जब एक बार यहां तो इसमें नहीं है बच्चो अब आगर दिखाएंगो में असानी आपको उसमें दिखा जाएगा आपका यहाद रखेगा मैंड लीफ ने अपनी आवसानी इस तरह बनाई थी मैंड लीफ नावसानी अपनी ठीक पिरते आवसानी को दो उपवर्गों में बांट दिय इसे फर्स्ट लिखा तो यह हो गया फर्स्च है ऑर फॉस्ट भी अब इससे के माम लेए इसको ए कहा गया और इसको भी थर्ड कॉलम होता है हम prinसे को पिखे दिया थर्ड है और वचो थर्ड भी ऐसे ही इस सेकिंद हमारा समूं तो इस सेकिंद ए हो जाएगा और सेक्ष तो पहनले मूल आवसानि में एक से लेकर साथ तक कि पिरतियक वर्ण को कितने से इसमें 8 ते ऐक से लेकर आघ तक के साथ तक उपरको दोपरको बाता जिन्हें A यह या A । उपर कहा और आजवे स्थमों को तीन स्थम्भव में बाटत बांच दिया गया कितने स्थम्भव में तीन स्थम्भव में यहां इसमें 3 रखे यह एक भी जगा swing ठीक है बच्चो याद रखेगा और नौवे वर को सुनने का गया क्या गया इसमें क्या रखा गया अक्रिय गैसों को इस्थान दिया गया याद रखेगा मैंटलिफ ने अपनी मूल आवा सानी को शानी में आठ नौ उर्द्वादा इस्तम बनाए और उन इस्तम्भव क्या का गया बच्छो सम्भु आ गया और याद रखेगा एक से लेकिये साथ तक क्या समीव समूको दो उप वर्घ्व को दो उपरगों में ए और बी में और साथवे में तीन इस्तंबों को इस्थान दिया गया और नौवे में नौवे को सुनने वर कहा गया इसमें आकरिये या उत्गर्ष गैसों को इस्थान दिया गया अब बच्चों पिरते वर के समस्तात्यों के सामाने गुर्दम क्या होते है समान होते हैं आगे चलते हैं बच्चम और आवर्तों की सामान लख्षण अब बच्चम याद रखिएगा heading लागा है सेंप्ट से में इस you've उत्तर चाकार देना है मेन आवर्तों के मुख रख्षण मेनलीफ की आध़ूनिक आवर्तों हैं साथender पंक्तियां प्रिठम आवर्त से 7 वे आवर्त कुल 7 आवर्त हैं, और इन आवर्तों के इस मुक्र एलक्षन यह हैं बच्चो, जो नीचे लिखे हुए हैं, तो क्या लिखे हैं बच्चो, समझ लिए इनको, आवासानी में पहले लगु आवर्त में दो तत्व क्रम से हाडुजन और हेलियम में जिसके करन इस अवर्द को अथि लगवावत कहते हैं आवसानय के दूसरे तीसरे में आठ लगू आवर्द और आवर्द सानि में अंतिम 4 आवर्द को क्या कहा गया दीरृग्ष और चौथे ता पांचवे आवर्द में पिरतियक में 18 अठार तत्त्में तो वह शते आवर्द में 32 अथा सात्मा अपून हैं वह सात्मा अपून हैं और इन सब क्या का गया बच्चो आती दिर्ग आवर्त अब बच्चो चौते पांच में छटे आवर्तों में पिर्तियक में ही तत्वों की दो दो सेणिया है पहली सम और दूसरी विशम है सम सेणि में आठ सता विशम सेणि में साथ तत्व है अब बच्चो मैं आपको आवसा तत्मों के गुणों में लगातार परिवर्तन होता है ठीक बच्चों अब आगे चलते हैं हम लोग अब समझे मेनलीव की मूल आवासानी की उप्योगिता है अत्वा गुण निम लिखीता है इंपोटेंट है एक्जाम में क्या आप पूछी आ चुकी है तत्मों के सरल अध्यान में उप्योग देखो बच्चों याद रखेगा यह नोट कर लेगा अपनी कॉपी में आवसानी से किसी तत्मों विशेश का अध्यान करना ही उस वर्ग के सब सब्यान का अध्यान सरल हो जाए क्योंकि एक वर्ग में उपासे सभी तत्वों के गुण में परस्पर समानता होती है दूसरा पॉइंट प्रमानु भार ग्याद करने में उपयोग तो बच्चों मैनलीफ की जो मूल आवासानी के क्या तत्व गल्थ प्रमानु भार को सही करने में उपयोगी सिद्व है जैसे सन 1869 में इससे पहले बेरियम का अपमानु भार 13.05 माना जाता था क्योंकि बेरियम के कुछ गुर्ण विकर्ण संबंद द्वारा एलिमेंट के समान पाए जाते थे जिसके कारण बेरियम को त्री सेनु जग माना गया इसके आदार पर उसका अपमानु भार ततुलिय नए तत्वों की खोज में उपियोग। मैनलीफ ने अपनी मूल आवासानी में नए तत्वों के लिए कैई इस्तान रिक छोड़ दे थे और ये रिक्तिस्तान उन तत्वों से संबंद दे थे जिनकी खोज अब तक नहीं हुई थी। बाद में जब इन तत्वों की खोज उनके गुण मैनलीव द्वारा वनित गुणों के लगबग समान थे जैसे स्केंडियम 44.96, गैलियम 69.72, जर्मेनियम 72.59 इसके उधारन है इस पिरकार मैनलीव की मूल आवासानी से नए तत्मों की कोसता अनुसंदान में साहता मिलती है अब आगे देखते हैं बच्चो समान गुणों वाले जत्मों को भिनबिन सम्मूओं में रखना समझे बच्चो मैनलीव की मूल मैनलीव की आवासानी में समान गुणों वाले जत्मों को भिनबिन इस्थानों पर रखा गया है जैसे प्लेटिनम 195.09, गोल्ट 196.97 के गुणों में समानता है फिर भी उन्हें आठवे पहले समुवें भेर्मेनिस्तान पर रखा गया है अब अगला पॉइंट बच्चो बहारी तत्वों को हलके तत्वों से पहले रखा गया जैसे कोबाल्ट को निगेल से और टेरीडियम को आयवरें से मेंनलिव की मूर आवासाने पहलों भारों के बढ़ते वे किरम में है इस पिरकार के परिवर्तन मेंनलिव की मूर आवसाने के विपरीथ है अगला पॉइंट बच्चो दुर्लब मिर्दा तत्वों का इस्तान दुर्लब मिर्दा तत्वों के रासानी गुनों में समानता है प दोश है, अगला इस पॉइंट है बच्चो, समिस्थानिकों का इस्थान, देखें समिस्थानिक क्या होते हैं, समिस्थानिक वो होते हैं, एक ही तत्व के वो पर्मानों, ठीक है न बच्चो, एक ही तत्व के वो तत्व, जिनका पर्मानों किरुमांग समानों और प्रमानों ऐसे तत्वों कहते हैं बच्चो पुर्माणों समिस्थानिक कहते हैं समझे बच्चा आप एक ही तत्व के वे रूप जिनका पुर्माणों किर्माण समान हो और पुर्माणों भार अलग अलगो तो ऐसे तत्व क्या कहलाएंगे समिस्थानिक कहलाएंगे